श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। 13 नवंबर रविवार मार्गशीर्ष मास के कृष्ण पक्ष की पंचमी तिथि, और पंचमी तिथि पर आपको मात्र एक चुटकी हल्दी से बहुत ही अच्छा उपाय करना है। पूज्य गुरुदेव की ही कथा सुनकर के समझाने का पूरा प्रयास करूंगा, लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक करें और चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। देखिए, पंचमी तिथि जो है वो माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए है, भगवान विष्णु को प्रसन्न करने के लिए है, भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए है, ताकि आपके जीवन का दुर्भाग्य दूर हो और आपके जीवन में सौभाग्य की प्राप्ति हो। पंचमी तिथि पर हल्दी के विशेष उपाय किए जाते हैं, लेकिन ये पंचमी तिथि रविवार के दिन है और रविवार के दिन ना तो आप तुलसी जी में जल अर्पित कर सकते हैं, ना ही आप पीपल के वृक्ष में जल अर्पित कर सकते हैं। तो इसीलिए आपको मात्र एक चुटकी हल्दी का उपाय आपको आपके घर में करना है। बहुत ही आसान सा उपाय है। पंचमी तिथि के दिन हल्दी का उपाय करने से आपके जीवन में जीवन के सारे दुर्भाग्य दूर होते हैं। देखो करना क्या है, बहुत ध्यान से समझना। पंचमी तिथि पर आप ये उपाय करेंगे तो आपको सूर्यास्त के बाद करना है, यानी कि सूर्यास्त के बाद आप कभी भी कर सकते हैं। 8-9 बजे तक ये उपाय आपको करना चाहिए। आप क्या करेंगे, मात्र एक चुटकी हल्दी लेंगे और एक चुटकी हल्दी के अंदर सूखी हल्दी जो आती है ना पीसी हुई, और उसी हल्दी के अंदर आपको थोड़ा सा जल मिला देना है, ठीक है। अब आप क्या करेंगे, आपके घर में जहाँ कहीं भी आपने मंदिर बनाया है, आपने मंदिर की स्थापना करी है, मंदिर की स्थापना के वहाँ पर आप मंदिर में ही आपको श्रीम लिखना है। आप श्रीम किससे लिखेंगे, अनामिका उंगली से। सीधे हाथ की चीठी उंगली के पास वाली जो उंगली है उससे अनामिका उंगली कहते हैं, और उसी अनामिका उंगली से आपको श्रीम लिखना है। श्रीम, श्रीम होता है माता लक्ष्मी का बीज मंत्र, वो भी हल्दी से। ध्यान रखिए, हल्दी से श्रीम लिखने के बाद आप क्या करेंगे, आपको एक दीपक तैयार करना है लंबी बाती वाला। लंबी बाती वाला दीपक लक्ष्मी वृद्धि का दीपक होता है। देखिए, पंचमी तिथि जो है वो बहुत ही शुभकारी और लाभकारी होती है। तो आपको श्रीम के सामने आपने स्वयं के हाथ से श्रीम बनाया है। यदि आपके यहाँ पर पुराने श्रीम बने हुए हैं, आपने दीपावली पर बनाया होगा या धनतेरस पर बनाया होगा, तो उसी श्रीम के ऊपर वापस से हल्दी से आपको श्रीम लिखना है, ठीक है। अब श्रीम के सामने आपको एक दीपक प्रज्वलित करना है लंबी बाती वाला, जिसके अंदर थोड़ा सा आपको घी भरना है, एक चुटकी हल्दी डालना है। बाती जो होगी अगर लाल रंग की लेते हैं तो सर्वोत्तम होता है। और वहीं पर आपको ये बाती प्रज्वलित करनी है और वहाँ पर आपको महालक्ष्मी के जाप करने हैं। ओम महालक्ष्मी नमः, ओम श्रीम नमः, जो भी मंत्र आप जाप कर रहे हैं, ओम महालक्ष्मी नमः, ओम श्रीम नमः, या, या आपको जो भी बीज मंत्र आते हैं उनका आपको 108 बार जाप करना है। और जब आप जाप करेंगे तो ध्यान रखना दीपक है ना प्रज्वलित होना चाहिए। जब तक आप जाप कर रहे हैं, जब तक दीपक प्रज्वलित करना है तो उसी अनुसार आपको घी डालना है। आगे आपको बात समझ में। जाप करने के बाद दीपक को उठाएंगे और महालक्ष्मी की यानी कि श्रीम को आप महालक्ष्मी का रूप मान करके आपको आरती करना है। बस इतना सा उपाय करना है। जब भी ये उपाय करेंगे आपके घर का मुख्य द्वार खुला होना चाहिए। ये उपाय व्यापारी जो हैं वो अपनी दुकान पर भी कर सकते हैं।
बहुत ही आसान सा उपाय है देवी लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए पंचमी तिथि पर हल्दी का ये उपाय जरूर करें। देखिए, प्रयास करता हूं बताने का आसान से सरल से उपाय जो आप घर पर भी कर सकते हैं। अगर फिर भी कुछ समझ में ना आए तो कमेंट में पूछ लेना, गलती नहीं करना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महा।